रुकिए रुकिए भाई, पालक की ये मज़ेदार रेसिपी देखते जाइए, क्योंकि पालक खाना तो सभी को बिल्कुल बोर लगता है, लेकिन पालक हमें खानी चाहिए, क्योंकि पालक में होते हैं बहुत सारे आयरन, विटामिन, प्रोटीन, जो कि हमें ज़रूर से ही इसका सेवन करना चाहिए। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए पालक की एकदम नई रेसिपी। देखने के बाद हमेशा आप पालक को इसी तरीके से बनाएँगे, बच्चे बड़े सभी आपसे मांग कर खाएँगे, मेरी गारंटी है। तो चलिए भाई, नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए फटाफट से बिना देरी किए हुए रेसिपी शुरू करते हैं। तो पालक को हमने यहाँ पे ले लिया है और इसे हमें थोड़ा-थोड़ा कट करना है, इतना इतना, और डंडी को हमें कट नहीं करना है क्योंकि हमें इसे पीसना है। तो चलिए हमने धो लिया है और आप देख सकते हैं डंडी के साथ ही मैंने पालक को रखा है, क्योंकि डंडी को हम अक्सर फेंक देते हैं, पत्तों का यूज़ करते हैं, लेकिन काफ़ी सारे जो है प्रोटीन, आयरन वगैरह जो कि पालक की स्टेम में ही होते हैं, तो उसे फेंकना नहीं है। तो चलिए पानी डाल करके हमें इसे हल्का सा भपा लेना है, ज़्यादा हमें इसे नहीं भपाना, नहीं तो इसका कलर भी ख़राब हो जाएगा और ज़्यादा उबालने से जो पालक के तत्व हैं वो भी पानी में नष्ट हो जाते हैं। तो चलिए बस हल्का सा एक बॉयल आ जाए इतना हमें पकाना है और फटाफट से गैस को करते हैं बंद और इसे हम निकाल लेते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, पालक को ज़्यादा नहीं पकाना है वरना इसका कलर भी ख़राब हो जाएगा, यानी हल्की सी ये ब्लैक टाइप की हो जाती है, तो वो नहीं, एकदम ग्रीन रखनी है और हल्का सा बस सॉफ्ट हो जाए इतना ही पकाना है। चलिए अब यहाँ पे हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे सात आठ लहसुन की कलियाँ, दो मीडियम साइज़ के प्याज, साथ में मैं डाल रही हूँ पाँच छः काली मिर्च, एक मोटी इलायची डालिएगा, बड़ी हो, मेरे पास बहुत छोटी थी तो मैंने इसीलिए दो डाली है, साथ में थोड़ी सी लौंग और कच्चा जीरा डालेंगे, क्योंकि भुने जीरे का पाउडर यूज़ करते हैं ना, तो कच्चा जीरा पीस लीजिएगा, मसाले में ये भूनेंगे तो भुने जीरे का पाउडर ही बन जाएगा। साथ में तीन से चार मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, अगर सूखा धनिया हो तो आप ऐड कर दीजिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सेकंड बैच में हमने टमाटर को भी पीस लिया है और मेरे पास सूखा धनिया नहीं था तो मैंने स्किप किया है और मसाले को हमें थोड़ा सा दरदरा ही पीस करके तैयार करना है। तो चलिए मसाला पीस करके है तैयार और पालक भी हमारी हो गई है ठंडी। ठंडी होने के बाद हम एक ले लेंगे मिक्सी ग्राइंडर जार और इसमें हम फटाफट से पालक डालेंगे और पालक में पानी वगैरह मत ऐड कीजिएगा और फटाफट से हमने इसको पीस करके कर लिया है तैयार। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, जितना हो सके आप इस तरीके से फाइन ही इसे पीसने की कोशिश करिएगा। थोड़ा बहुत पानी लगे तो डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अभी नहीं डाला है।
और चलिए फटाफट से हम इसे निकाल लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल में। और पालक की ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है फ्रेंड्स, आपने शायद ही कभी ट्राई की हो, लेकिन आप जब ट्राई करेंगे ना तो आप हमेशा इसी तरीके से पालक बनाएँगे, बिल्कुल भी पालक का टेस्ट नहीं आएगा और पालक हमारे पेट में भी चली जाएगी। बच्चे एंजॉय करके खाएँगे, बना करके तो देखिएगा आपको भी एंजॉय आएगा। जब बच्चे और बड़े सब मांग मांग कर खाएँगे ना, आप भी बहुत खुश होंगे। जिस पालक को बनाने के लिए आपको सोचना पड़ता था, अब सोचना बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी के करीब बेसन लिया है, कप के हिसाब से एक कप बेसन लेंगे। थोड़ा सा कच्चा जीरा डाल रही हूँ, हींग डाल रही हूँ, क्योंकि बेसन जो है पचाने में दिक्कत ना हो तो हींग का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। और दो टेबल स्पून के करीब मैं यहाँ पे तेल डाल रही हूँ। तो तेल डालने से जो हम ये रेसिपी बना रहे हैं ये नरम बनेगी, खाने में एकदम सॉफ्ट रहेगी। तो चलिए पहले हम क्या करेंगे, स्पून की हेल्प से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। यानी पालक में जब हमने पीसा है ना तो पालक में पानी रहता है, तो पहले हम बेसन को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। तो लीजिए हम अच्छे से इसे मिक्स कर रहे हैं और देखिए पालक हमारी बहुत अच्छे से बेसन को मतलब अपने अंदर लपेट रही है। तो देखिए इस तरीके का ये बैटर बन करके हो गया है तैयार। और अब हम क्या करेंगे, इसे और अच्छे से इस तरीके से स्मूथ कर लेंगे ताकि इसमें लम्स वगैरह ना हो, क्योंकि लम्स हो जाते हैं ना तो इसे हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए फटाफट से अब हमने लिया है एक ये स्पून और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया ताकि इसमें लम्स ना रहे, क्योंकि पालक में काफ़ी जो है ना इसमें रेशे रेशे होते हैं, तो वो इसीलिए थोड़ा सा चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक ये विस्कर और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसको एकदम जैसे बैटर होता है ना उस तरीके से बना करके तैयार करेंगे। तो लीजिए हमने इस तरीके से इसका बैटर बना करके तैयार कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी ध्यान से समझ लीजिएगा, ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। तो बस इस तरीके से हमें बैटर बनाना है एकदम परफेक्ट। ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो भी ये जो हम रेसिपी बना रहे हैं ना ये भी ख़राब हो जाएगी, पतला कर देंगे तो भी रेसिपी परफेक्ट नहीं बनेगी। तो बैटर बहुत मैटर करता है, बैटर की कंसिस्टेंसी ध्यान में ज़रूर रखिएगा। तो चलिए इस तरीके से हमने एक ग्लास ले लिया है और ग्लास में हम ये बैटर भर देंगे। तो लग रहा है ना फ्रेंड्स कितनी मज़ेदार रेसिपी है। आप सोच रहे होंगे कि हम करने वाले क्या हैं, तो चलिए मैं बताती हूँ। और जब ग्लास में हमने बैटर भर लिया, जो हमारा पेस्ट बच गया है उस पेस्ट को हम दोबारा ग्लास में भरेंगे और पूरी रेसिपी को इसी तरीके से बनाएंगे। तो एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डेढ़ ग्लास, और जब पानी अच्छे से खौल जाएगा तब हम इस तरीके की एक करछी ले लेंगे। तो इस तरीके की करछी सभी के घर में अवेलेबल होती है और करछी को हमें खौलते पानी के ऊपर रखना है और ग्लास से ये बैटर मैं डाल रही हूँ। ग्लास से बैटर डालने में क्या होता है ना कि हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप यही कटोरे से डालेंगे तो इधर उधर फैलेगा। तो बस जैसे ही हम बैटर डालेंगे, एक स्पून की हेल्प से हम इसे फैलाएँगे और नीचे पानी उबल रहा है, इसमें ये गिरेंगे तो ये सेव टाइप के बन जाएँगे बेसन के, जो कि बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। टेस्ट तो इतना लाजवाब आता है पालक बेसन का। और जो ये सेव बनते हैं ना, हमने इसमें दो चम्मच तेल डाला था तो काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं, मुँह में बिल्कुल जाते ही घुल जाने वाले। तो बस थोड़ा थोड़ा बैटर डालना है और जितनी आपकी कढ़ाई में जगह हो उसके अकॉर्डिंग हमें इसमें सेव डालने हैं। तो चलिए हमने सेव डाल दिए हैं और फ्लेम को मध्यम रखेंगे और इन्हें उबलने के लिए छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे पानी एकदम ग्रीन हो गया है और इसमें अच्छे से बबल्स बनने लगे, यानी झाग झाग आप देख रहे होंगे, ये बेसन के कारण होता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे ये उबल करके हो गए हैं, बिल्कुल तैयार। तो चलिए फटाफट से इन्हें निकाल लेते हैं। दो से तीन मिनट में ही आप इन्हें निकाल लीजिएगा। और इसी तरीके से हम अपने सारे सेव बना करके तैयार करेंगे। तो जैसे जैसे मैं डाल रही हूँ उसी तरीके से आपको डालना है। स्पून की हेल्प से इस तरीके से करेंगे। और जो ये इसमें जो होल्स है ना, यानी जाली टाइप की है ना, तो इससे ये नीचे गिरेंगे तो ये इस शेप के हो जाएँगे। तो बस बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप इस तरीके से बना करके देखिए। अगर आपने ऐसी रेसिपी बनाई हो तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और नहीं बनाई है तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो लीजिए इसे पकते हुए एक सेकंड हुआ है, क्योंकि हमने इसे डाला है उसके बाद हमने इसे पका लिया है। तो एक दो सेकंड पकाने के बाद हमें इसे धीरे आंच में एक दो मिनट के लिए उबाल लेना है। इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो चलिए इन्हें पहले हम निकाल लेते हैं और ठंडे होने के बाद फ्रेंड्स ये बिल्कुल अलग-अलग हो जाते हैं। मैं आगे रेसिपी में आपको दिखाऊंगी। तो इस तरीके से हम इन्हें निकाल करके अलग कर लेते हैं। तो चलिए पानी को फेंकना नहीं है, पानी को हम आगे ग्रेवी में यूज़ करें क्योंकि पानी भी बहुत हेल्दी है। तो इन्हें हमने इस तरीके से फैला दिया है, अभी रखते हैं साइड में जब तक ये ठंडे होंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं अपनी सब्जी की ग्रेवी, यानी मसाला भून लेते हैं। तो चलिए फटाफट से सरसों का तेल डालेंगे, इसमें कच्चा जीरा डालेंगे और जीरा जब अच्छे से तड़क जाएगा तब हम इसमें हींग डालेंगे। हींग ज़रूर ऐड कीजिएगा, मैंने स्पेशली दो बार ऐड की है, बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है। और अब ये टेस्टी सा मसाला डालेंगे। फ्रेंड्स ये मसाला जो है ना बहुत ही अच्छा लगता है, किसी भी सब्जी में आप डालिए, ज़रूरी नहीं है कि आप इसी सब्जी में डालिए। आप इस मसाले को छोला, पनीर, राजमा किसी में भी डालेंगे ना, सब्जी इतनी टेस्टी बनने वाली है कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो चलिए सब्जी को यानी मसाले को हम डालेंगे और एक दो सेकंड के लिए भूनने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर कम ही डालिएगा क्योंकि ज़्यादा पीली सब्जी अच्छी नहीं लगती है। साथ में एक टेबल स्पून छोटा काश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ से दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ। किचन किंग मसाला, बहुत थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ। साथ में टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक तो नमक आप ग्रेवी के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा क्योंकि पहले हमने नमक ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, एक विशेषता होती है सब्ज़ी बनाने की, सब्ज़ी का मसाला बहुत अच्छे से भुनना चाहिए, तभी सब्ज़ी में टेस्ट आता है। तो चलिए इसे कवर करते हैं और पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये परफेक्टली हो गए हैं ठंडे तो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से ये सेव टाइप के बन करके तैयार हो। जैसे गाठिया होती है ना बेसन की, बस उसी तरीके से बने। लेकिन जब ये पकते हैं ना ग्रेवी में तो बहुत ही मुलायम सॉफ्ट लगते हैं खाने में, जैसे हम बेसन के सेव खा रहे हो। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। तो चलिए मसाले को बीच में एक बार मैंने चला दिया है, क्योंकि मसाले की जो भुनाई है ना, वो बहुत अच्छे से करनी है, तभी आएगा बढ़िया टेस्ट। तो लीजिए मसाले को पकाते हुए मुझे लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे। लो फ्लेम पे अगर पकाएँगे तो दस मिनट के करीब लगा दीजिएगा, तब मसाला बढ़िया से भुनेगा। मसाले ने तेल बिल्कुल छोड़ दिया है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो चलिए अब ये जो हमारे पालक और बेसन के जो सेव हैं, इन्हें हम मसाले में अच्छे से करेंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद हमें इसे करना है कवर, क्योंकि कवर करने से क्या होगा ना, जो मसाले का फ्लेवर है ना, सेव के अंदर तक जाएगा। तो चलिए फटाफट से मिक्स करने के बाद इसे कवर कर दीजिए। दो तीन मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि सेव में मसाला अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और मसाला भी बहुत अच्छे से भुन जाए। तो लीजिए हमारी ये सूखी टेस्टी सी सब्ज़ी है तैयार। जो लोग सूखा खाना पसंद करते हैं वो इसी स्टेज पे इसे बंद कीजिए, इसमें धनिया डालिए, थोड़े से अदरक के लच्छे डालिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी। लेकिन मैं बना रही हूँ ग्रेवी वाली सब्ज़ी जो कि चावल के साथ में बहुत टेम्पटिंग लगती है। तो जो हमारा पानी था ना जिसमें हमने बॉईल किए थे, पानी तो अच्छे से बॉइल्ड भी था और बेसन हमने उसमें पकाया था, तो बेसन का भी काफ़ी फ्लेवर है और पालक के भी काफ़ी तत्व हैं। तो पानी को बिल्कुल फेंकना नहीं है, ग्रेवी में यूज़ करेंगे। तो चलिए अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे कवर कर देंगे। कवर करने के बाद हमने इसमें जैसे ही एक या दो बॉयल आ जाएँगे और सब्ज़ी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, इसकी कंसिस्टेंसी, इस सब्ज़ी को ज़्यादा ग्रेवी वाला मत बनाइएगा, इस तरीके से बनाइएगा, गाढ़ी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो लीजिए सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है। मसाला हमने दो से तीन बार अच्छे से भून लिया था, पानी हमारा ऑलरेडी पका हुआ था, तो एक या दो बार लगवाएंगे और सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट बन करके तैयार हो जाएगी। तो लास्ट में इसे गार्निश कर देंगे हरे धनिए के साथ। और लीजिए ये टेम्पटिंग सी palak besan ki sabji हो गई है बन करके बिल्कुल तैयार। फ्रेंड्स, जो पालक नहीं खाते हैं ना, वो भी आपसे पालक मांग मांग कर खाएंगे और मांग मांग के खाएंगे तो छोड़िए, ला के ऑलरेडी घर में रखेंगे कि भाई वही वाली सब्जी बनाइए।
तो अब परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सबको पालक खिलानी है। अब पालक खुद ही सब लाएँगे और बस आपको क्या करना है, इस तरीके से टेस्टी सी सब्ज़ी बना करके सबको खिलानी है। फ्रेंड्स, इतना बढ़िया हमने मसाला भूना है, मसाले में इतने सारे इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, लेकिन इंग्रेडिएंट्स सारे मैंने ध्यान में रखते हुए ही डाले हैं, जो कि सभी के घर में इजीली अवेलेबल हों। इतनी स्वादिष्ट चटपटी सब्ज़ी बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। तो फ्रेंड्स, I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी मेहनत, मेरी क्रिएटिविटी आपको ज़रूर पसंद है, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ घर के ही कम सामान से एकदम नई नई रेसिपीज़, जो कि आपके टेस्ट को बढ़ा सके और आप कुछ नया बना सके। तो मुझे सपोर्ट करना तो बनता ही है। तो लीजिए, टेस्टी सी सब्जी है तैयार। अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक।